हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे class 11th का चैप्टर फोर, जिसका नाम है motion in a plane. तो इस चैप्टर में हम आज दो टॉपिक कवर करने वाले हैं। एक तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि vector क्या होता है। सबसे पहले पार्ट में हम पढ़ेंगे कि vector क्या होता है और इसके टाइप्स कितने होते हैं, और साथ में हम कुछ डेफिनेशंस जो इसमें यूज़ होने वाली हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो a few definition vector algebra, तो ये दो टॉपिक आज हम कवर करने वाले हैं और इसके आगे के टॉपिक हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। तो अभी सबसे पहले हम देखते हैं कि vector किसे कहते हैं। तो सबसे पहला अब हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं vector. देखिए, आपने दो तरह की क्वांटिटीज़ पढ़ी हैं। नाइन्थ क्लास में भी आपने पढ़ा था कि क्वांटिटीज़ दो तरह की होती हैं, और फिजिक्स के अंदर जब आप स्टडी करते हैं तो आपको बहुत सारी क्वांटिटीज़ के साथ में डील करनी होती है। क्वांटिटीज़ मतलब जैसे लेंथ या फिर एरिया हुआ, वेलोसिटी हुई, तो ये these are the quantities. तो ये क्वांटिटीज़ को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। तो एक क्वांटिटी तो होती है जिसको हम बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी। तो एक तो होती है स्केलर और दूसरा होता है जिसको हम कहते हैं vector, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे इस पूरे चैप्टर में। तो एक होता है स्केलर, दूसरा होता है vector. तो जो स्केलर क्वांटिटी होती हैं, स्केलर क्वांटिटी के अंदर सिर्फ जब हम डिस्क्राइब करते हैं तो यहाँ पर हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड की आवश्यकता होती है डिस्क्राइब करने के लिए। तो ऐसी क्वांटिटीज़ जिनको जब हम डिस्क्राइब करते हैं तो इनमें केवल मैग्नीट्यूड होता है। तो हम कह सकते हैं कि scalars are those physical quantities which have magnitude only but no direction. तो ये ऐसी क्वांटिटीज़ होती हैं जिनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड। और इसके अगर आप एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसके एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं? अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे मास, देखिए मास को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको किसी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है। आपको लेंथ अगर किसी की बतानी है तो डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती।
आप अगर टाइम की बात करते हैं तो भी आपको डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। जबकि हम बात करते हैं vector की, तो ये वो क्वांटिटीज़ होती हैं जिनको रिप्रेजेंट करने के लिए हमें डायरेक्शन प्लस मैग्नीट्यूड दोनों की आवश्यकता होती है। या फिर हम दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि vectors वो क्वांटिटीज़ होती हैं जिनमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि ये क्या है जिसमें मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों होती हैं। तो इसकी अगर आप डेफिनेशन लिखना चाहें तो क्या होगी definition? Vectors are those quantities which have both magnitude and direction. और अगर आप एग्जाम्पल की बात करते हैं तो vector के एग्जाम्पल होते हैं जैसे फोर्स, फोर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों की रिक्वायरमेंट होती है। या फिर आप मोमेंटम की अगर बात करते हैं तो ये भी एक vector क्वांटिटी है, मोमेंटम। अगर आप एक्सेलरेशन की बात करते हैं तो वो भी आपकी क्या होती है, vector क्वांटिटी होती है। तो ये स्केलर एंड vector क्वांटिटी। तो अभी हम पढ़ रहे थे कि vector क्वांटिटी क्या होती है, तो vector क्वांटिटी जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों हो। इसके बाद में हम बात करते हैं कि ये जो vector है उसके कितने टाइप होते हैं। तो vectors के दो टाइप होते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि vectors can be divided into two types. तो किस किस टाइप में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं? पहला टाइप होता है जिसको बोला जाता है polar vector, polar vector. और दूसरा टाइप होता है आपका जिसको हम कहते हैं axial vector, axial vector. तो अभी हम पहले इन दोनों की डेफिनेशन से लिख लेते हैं और फिर उसके बाद में हम डिस्कस करेंगे polar vector को और axial vector को। स्टूडेंट्स, polar vector क्या होते हैं? ये वो vectors होते हैं जिनमें स्टार्टिंग पॉइंट के बारे में हमें जानकारी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल अपने पास में एक ब्लॉक है ये, और यहाँ पर हमने इसके ऊपर एक फोर्स अप्लाई किया। तो जब हम इस पर फोर्स अप्लाई करते हैं तो हमें यहाँ पर मालूम है कि इसका फोर्स का स्टार्टिंग पॉइंट क्या है।
आपने कहाँ से फोर्स अप्लाई किया, यानी कि आपको पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन भी मालूम है। तो ये कौन से vectors होते हैं? ये वो vectors होते हैं, हम यहाँ हमने लिखा है these are those vectors which have a starting point और अ पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन, यानी कि ये वो vectors होते हैं जिनका अपना खुद का स्टार्टिंग पॉइंट होता है, अपने को मालूम है कि ये कहाँ से vector अप्लाई हुआ है। तो एग्जाम्पल हमने यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट लिया, फोर्स लिया। इसके बाद में हम बात करते हैं axial vector की। तो axial vectors वो vectors होते हैं जो रोटेशनल इफेक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं और इसकी डायरेक्शन होती है एक्सिस ऑफ रोटे, रोटेशनल रोटेशन, किसके अनुसार? राइट हैंड स्क्रू रूल के अनुसार। तो इसकी डेफिनेशन कुछ इस प्रकार से है, these are those vectors which represent rotational effect and act along the axis of rotation in accordance with right hand screw rule. Example के तौर पर एंगुलर वेलोसिटी, टॉर्क और इसके बाद में आप एंगुलर मोमेंटम भी ले सकते हैं। तो ये सब axial vector के एग्जाम्पल्स हैं। अब एक हम यहाँ पर axial vector के बारे में कुछ समझेंगे कि axial vector किस तरह से वर्क करता है। फॉर एग्जाम्पल अपने पास में आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये एक हमने प्लेन लिया है और इस प्लेन के अंदर अगर हमारी जो क्वांटिटी है जिसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं, हम टॉर्क के बारे में बात करते हैं या एंगुलर वेलोसिटी के बारे में बात करते हैं, तो वो कुछ इस प्रकार से है कि इसकी डायरेक्शन ऐसे है, इधर से इधर की तरफ। तो जो राइट हैंड थंब रूल होता है, आप राइट हैंड थंब रूल के अनुसार अपनी जो उंगलियां हैं उनको अगर आप ऐसे मोड़ते हैं तो अंगूठे की जो डायरेक्शन होती है वो ऊपर की तरफ होगी। तो अंगूठे की जो डायरेक्शन होती है वही इसकी vector की डायरेक्शन होगी। तो ये आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं। दूसरी तरफ अगर आपकी जो डायरेक्शन है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि इसमें जो रोटेशन है वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है। तो दिस इज axial vector, ये हमारा है axial vector. और जो ऊपर अभी मैंने आपको फोर्स का दिखाया था वो था हमारा polar vector. और अगर मैं इसको, इसकी डायरेक्शन चेंज कर दें अगर हम, तो देखिए क्या होगा। अब की बार इसको एक बार हम यहाँ से मिटा देते हैं, इसकी डायरेक्शन क्लॉकवाइज कर लेते हैं। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन के लिए इसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह से होगी।
तो अब आप अगर अपनी उंगलियों को सीधे हाथ की उंगलियों को मोड़ते हैं इस तरह से, तो आपको अपना अंगूठा नीचे की तरफ करना होगा, तभी ये पॉसिबल हो पाएगा कि हमारा जो है ये उंगलियां इस दिशा में आ पाएँ, इस डायरेक्शन में आ पाएँ। तो इस स्थिति में जो vector होगा axial vector, वो नीचे की तरफ होगा। इसको हम रिप्रेजेंट कर देते हैं इस तरह से। तो ये बात हुई polar vector और axial vector की। जो axial vectors होते हैं वो रोटेशनल इफेक्ट को हम रिप्रेजेंट करते हैं उसमें, और ये जो पोलर होते हैं, पोलर में आप बताते हैं कि जिसमें हमें ये पता हो कि उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, यानी कि उसने यहाँ से स्टार्ट किया लगना। तो इसके बाद में हम जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है कि कुछ डेफिनेशंस हैं जो vector algebra में होती हैं। तो अब हम उसके बारे में बात करते हैं कुछ डेफिनेशंस के बारे में, और एक बार हम राइट हैंड थंब रूल का डायग्राम भी देख लेते हैं जिससे थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाए। स्टूडेंट, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पर राइट हैंड थंब रूल को हमने दिखाया है। ये एक अपने पास में एक डिस्क है जो रोटेट कर रही है और अपने को टॉर्क निकालना है। तो इस डिस्क की जो यहाँ पर अगर आप देखें सरकमफेरेंस जो है, मतलब जो आउटर मोस्ट सरफेस है वहाँ तक की जो रेडियस है वो आर के बराबर है, और इसको घुमाने के लिए इस पर फोर्स एफ लगा हुआ है इस डायरेक्शन में। तो इसका जो रोटेशनल इफेक्ट है वो इस डायरेक्शन में है। तो अपने को क्या करना होता है, अपने को जो उंगलियां हैं वो उस डायरेक्शन में रखनी होती है जिस डायरेक्शन में रोटेशन हो रहा है। तो इसमें डायरेक्शन जो रोटेशन जो हो रहा है वो हो रहा है इस डायरेक्शन में ऐसे। तो आप डायग्राम में देख सकते हैं कि उंगलियों को भी इस तरह से मोड़ा गया है। तो ये जो थंब होता है ये डायरेक्शन को शो करता है टॉर्क को, तो ये टॉर्क है। तो इस तरह से हम axial vector को रिप्रेजेंट करते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं कि कुछ डेफिनेशंस हैं जो आप इसमें यूज़ करने वाले हैं चैप्टर के अंदर, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, बेसिक आप इसको कह सकते हैं। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कि अ फ्यू डेफिनेशंस। तो स्टूडेंट्स हमने लिखा है यहाँ पर a few definitions in vector algebra. तो इसमें हम सबसे पहली जो डेफिनेशन को समझने वाले हैं तो वो है modulus of vector. इसको हम लिख लेते हैं modulus of vector. देखिए modulus of vector क्या होता है, ये मैग्नीट्यूड होता है किसी भी vector का। अभी आपने पीछे पढ़ा कि vector क्या होते हैं, ये वो क्वांटिटीज होते हैं जिसमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों होती हैं। तो अब हम बात करेंगे कि modulus of vector क्या है। तो modulus of vector का मतलब होता है the magnitude of a vector is called modulus of the of that vector. तो हम इसको लिख लेते हैं एक बार।
तो जो vector क्वांटिटी होती है उसके मैग्नीट्यूड को हम modulus of vector कहते हैं। तो हमने यहाँ लिखा the magnitude of a vector is called modulus of vector. इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? देखिए, vector को आप जो रिप्रेजेंट करते हैं उसको तरीका ये होता है vector को रिप्रेजेंट करने का कि आप लिखते हैं ये ऐसे और उसके ऊपर लगाते हैं ये एरो का साइन। तो ये होता है vector का रिप्रेजेंटेशन कि आप उसको कैसे लिखते हैं। तो इसको जो आप मैग्नीट्यूड अगर आप इसका लिखना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर इसको हम बोलते हैं मोड, तो ये इसका मॉड्यूलस हो गया, या फिर आप इसको कह सकते हैं और ए। तो ये ये तो ये जो क्वांटिटी है ये कैसी क्वांटिटी है, vector क्वांटिटी। और ये कैसी, ये क्या है यहाँ पर, ये है just magnitude of that vector quantity. तो this is the magnitude. और एक बार हम ये भी देखते हैं कि हमें vector को कैसे लिखना होता है, हम मतलब कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये पीछे हमारा जो है यहाँ पर एक टॉपिक हो सकता था कि हम vector को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो स्टूडेंट्स, vector को रिप्रेजेंट करने का तरीका बहुत आसान होता है। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एरो से। तो ये आपका vector जो है, ये जो एरो है, ये किसी भी vector क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करता है। जो vector क्वांटिटी हमारे पास में जैसे कि फोर्स है या फिर और भी बहुत सारी vector क्वांटिटीज़ हैं। That means इसकी जो ये लेंथ होती है, अगर हम इसकी लेंथ की बात करें तो ये जो लेंथ होती है, ये वाली जो लेंथ है वो तो रिप्रेजेंट करती है मैग्नीट्यूड को, है ना। तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि इसकी जो लेंथ है it will represent the magnitude. तो एक बार ना इसको हम साइड में लिख लेते हैं कि लेंथ जो है वो मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करती है। साथ में इसको एक बक्से में बंद कर देते हैं और इसका जो ये एरो हेड है ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है इसकी डायरेक्शन को कि ये किस डायरेक्शन में है। जिस भी डायरेक्शन में ये हेड होता है वो इस vector क्वांटिटी की डायरेक्शन होती है और जितनी इसकी लंबाई होती है वो इसका मैग्नीट्यूड होता है। फॉर एग्जांपल, अगर हम आपसे कहें कि आप फाइव फाइव न्यूटन को रिप्रेजेंट कीजिए, तो इसमें हम मान लेते हैं कि ये इक्वल फाइव पार्ट्स में है, one two three four and this is five, और हर एक पार्ट जो है वो एक न्यूटन को रिप्रेजेंट करता है। तो ये इसकी जो लेंथ है, मान लेते हैं कि वो हमने एक सेंटीमीटर को एक न्यूटन के बराबर लिया, तो ये फाइव सेंटीमीटर टोटल इसकी लेंथ, तो फाइव सेंटीमीटर किसके बराबर होगी, फाइव न्यूटन के बराबर होगी। And this is the direction, and suppose ये डायरेक्शन ईस्ट है और ये वेस्ट है, तो इसका मतलब ये किस डायरेक्शन में, ईस्ट डायरेक्शन में है। तो हम इस तरह से ना vector को ग्राफिकली कह लें या फिर मतलब ड्राइंग के माध्यम से हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो हमने सबसे पहला पढ़ा modulus of vector, एंड इसके बाद में हम बात करते हैं unit vector की। तो यहाँ लिखते हैं unit vector और इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं, फिर इसको हम डिस्कस करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, जो unit vector होते हैं ये वो vector हैं जिनका मैग्नीट्यूड यूनिट होता है, यानी कि मैग्नीट्यूड कैसा है इसका, यूनिट है और डायरेक्शन सेम होती है। तो अपने यहाँ हम लोगों ने डेफिनेशन लिखी है कि a unit vector of the given vector is a vector of unit magnitude, यानी कि ये वो vector है जो यूनिट मैग्नीट्यूड रखता है and has the same direction as that of given vector, और उसकी डायरेक्शन भी सेम होती है जिस vector के बारे में हम बात कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास में एक आ, vector है ए, आपके पास में ये एक vector है, ठीक है, और हम लोगों को इस vector ए का unit vector find out करना है। तो हम जानते हैं कि जो भी vector क्वांटिटी होती है, ये vector क्वांटिटी है, उसमें दो चीज़ें होती हैं। एक तो होता है उसमें मैग्नीट्यूड, तो दिस इज मैग्नीट्यूड, आप उसको मोड में लिख लें या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं तो भी वो मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करता है, आप ऊपर देख सकते हैं। और इसमें साथ में होगी डायरेक्शन, तो डायरेक्शन को आप ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, इसको ही हम unit vector कहते हैं। हम यहाँ पर इसको क्या कहते हैं, this is unit vector, unit vector. And अगर आप इस unit vector के ऊपर ये जो निशान देख पा रहे हैं इसको हम कहते हैं कैप। तो इसको आप कैसे पढ़ेंगे, आप इसको पढ़ेंगे ए कैप या फिर ए हैट। तो ये इसका पढ़ने का तरीका होता है। तो अब अगर आप unit vector फाइंड आउट करना चाहते हैं ए का, तो ये क्या होगा, A cap is equal to vector A divided by A. तो अब क्योंकि इसमें अगर आप देखें तो unit vector क्या हुआ, ये मैग्नीट्यूड है, इसकी दो फॉर्म होती हैं, यानी कि एक तो ये मैग्नीट्यूड रखता है और डायरेक्शन। आप इसको ऐसे समझिए कि ये मैग्नीट्यूड है एंड डायरेक्शन है।
और ए का मतलब क्या है, नीचे मैग्नीट्यूड है, तो मैग्नीट्यूड से मैग्नीट्यूड कैंसिल, तो क्या बचा, डायरेक्शन बचा। तो जो unit vector होता है इट शोज ओनली डायरेक्शन और इसका मैग्नीट्यूड होता है वन। इसकी डायरेक्शन वही होती है जो आपकी vector की है, जैसे vector ए की जो डायरेक्शन थी वही इस unit vector की भी डायरेक्शन होगी। इसके बाद में हम नेक्स्ट डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारी equal vectors. तो तीसरा हम लिख लेते हैं equal vectors. तो अब इसकी भी हम एक बार डेफिनेशन लिख लेंगे और फिर इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। स्टूडेंट्स देखिए, जो equal vectors होते हैं, अगर आप दो vector की बात करते हैं तो वो दो equal vectors आपके पास में मान लीजिए एक vector ए है, एक vector बी है, इस तरह से आपके पास में दो vector हैं, तो आप इनको equal vector कब कहेंगे? इसको आप लिखते हैं vector ए और इसको आप लिखते हैं vector बी, और ये दोनों equal vector तब होंगे जब इनकी जो लेंथ है, दैट मीन्स मैग्नीट्यूड, कैसा होगा, सेम होगा, और डायरेक्शन भी दोनों की सेम होगी। तो ऐसे vectors को equal vectors कहते हैं। डेफिनेशन है, two vectors are said to be equal if they have equal magnitude and same direction. तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि vector A is equal to vector B. अब हम बात करते हैं अगली डेफिनेशन की, जो कि हमारी फोर्थ डेफिनेशन है। It is negative vector. Negative vector, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, इसकी एक बार डेफिनेशन लिख लेते हैं। आपको डेफिनेशन इसलिए लिखकर दिखाई जा रही हैं यहाँ पर जिससे कि आपको याद करने में भी आसानी हो। तो इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं हम। negative vector, अगर आपको किसी vector का negative vector बनाना है तो आप उसका negative vector कैसे बनाएंगे? मान लीजिए आपके पास में एक vector है, vector ए, जो कि इस तरह से है, दिस इज vector ए, और आपको इस vector ए का negative vector चाहिए। तो इसका जो negative vector होगा वो होगा, इसका मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा बट डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगी। तो ये जो vector मैंने अभी बनाया है ये होगा ऊपर वाले का negative vector, इसको रिप्रेजेंट करेंगे हम, यहाँ पर नेगेटिव लगा लेते हैं। तो इसकी जो डेफिनेशन लिखी है वो है a negative vector of a given vector is a vector of same magnitude. Magnitude तो सेम है बट दोनों ही एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि जो negative vector है वो पहले वाले के अपोजिट डायरेक्शन में होगा। इसके बाद में हम नेक्स्ट डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है co-initial vector. तो ये हमारी फिफ्थ डेफिनेशन है, को-इनिशियल initial vector. इसकी भी हम डेफिनेशन लिख लेते हैं। स्टूडेंट्स, को-initial vectors वो vectors होते हैं जिनका इनिशियल पॉइंट सेम होता है, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट सेम है। जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि अपने पास में मान लेते हैं ये पॉइंट है, this point is O and this point is Q and P. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो इसका vector है, मतलब आपका जो पॉइंट है वो सेम है, इनिशियल पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट कॉमन है। तो ये vector ए को रिप्रेजेंट करता है और ये vector बी को। तो अपने ने, अपने जो डेफिनेशन लिखी है वो है the vectors are said to be co-initial. वो vectors को इनिशियल कहलाते हैं if their initial point is common, अगर उनका इनिशियल पॉइंट कॉमन है, जो कि आप ये देख सकते हैं डायग्राम में, ये इनिशियल पॉइंट है। इसके बाद में इनिशियल पॉइंट कौन सा पॉइंट है, जो इसका टेल होता है उसको इनिशियल पॉइंट कहते हैं। टेल है, ये हेड है, है ना, तो दोनों का इनिशियल पॉइंट सेम है। अब हम बात करते हैं आ, अगले आप जो डेफिनेशन है जो कि है collinear vectors. तो लिख लेते हैं हम यहाँ पर सिक्स्थ collinear vector. इसकी भी हम डेफिनेशन लिख लेते हैं, फिर डिस्कशन करते हैं इसके ऊपर। स्टूडेंट्स, ये वो vector होते हैं, जैसे अपने पास में मान लेते हैं दो vector हैं, एक vector ए है और एक vector है बी। तो ये आप एक vector ए बना दिया है और एक vector हमने ये बना दिया है बी। तो ये कौन से vector हैं? ये वो vector हैं जो इक्वल और अनइक्वल, यानी कि इनका मैग्नीट्यूड इक्वल भी हो सकता है और अनइक्वल भी हो सकता है। और ये जो एक्ट करते हैं ये एक दूसरे के पैरेलल स्ट्रेट लाइन में एक्ट करते हैं। तो vector A and vector B are the collinear vectors. And similarly अगर आप ऐसे भी इसको बना देते हैं कि एक डायरेक्शन ये है और एक है इस डायरेक्शन में, तो ये हमारे vector भी collinear vector होते हैं। यहाँ पर ये एंटी पैरेलल है, तो पैरेलल और एंटी पैरेलल अगर आपके हों तो इस तरह के vectors को हम लोग कहते हैं कि collinear vector हैं। अब हम अगली डेफिनेशन है जो कि coplanar vectors है, वो भी लिख लेते हैं। Coplanar vectors. तो ये coplanar vectors क्या होते हैं? स्टूडेंट्स, coplanar vectors वो vectors होते हैं जो सेम प्लेन में एक्ट करते हैं। सेम प्लेन मतलब जो आप जैसे अभी अपने मोबाइल की स्क्रीन पर या टीवी की स्क्रीन पर या फिर लैपटॉप की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, तो ये प्लेन है जो कि दो एक्सिस से मिलकर बना है। मान लीजिए ये वाली जो एक्सिस है, ये एक्सिस है एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। तो इन दोनों एक्सिस से जो मिलकर प्लेन बनता है इसको कहते हैं हम कि ये प्लेन है, मतलब इसको एक्स और वाई प्लेन। तो इस प्लेन के अंदर जो हमारा vectors होते हैं अगर सेम प्लेन में, तो उनको हम कहते हैं coplanar vectors. मान लेते हैं हमारे पास में तीन vectors हैं, एक vector ये ए है और एक vector ये बी है और एक vector ये सी है। अगर ये तीनों सेम प्लेन में एक्ट करते हैं तो ये तीनों vectors एक दूसरे के coplanar vector कहलाते हैं, A vector B and vector C. हमारे पास में दो डेफिनेशंस और रह जाती हैं जो कि localised and non localised vectors हैं, तो उनको भी हम एक बार लिख लेते हैं। फ्रेंड्स, मैंने लोकलाइज्ड और नॉन लोकलाइज्ड दोनों एक ही साथ लिख दिए हैं। और localised vector वो vector होते हैं जिनमें इनिशियल पॉइंट फिक्स्ड होता है, यानी कि आप अगर एक vector बनाते हैं, मान लीजिए ये vector ए है, तो इस vector ए का ये जो पॉइंट है अगर ये फिक्स्ड है तो इस इनिशियल पॉइंट को फिक्स्ड होने के कारण हम इसको localised vector कहते हैं, यानी कि इसमें इनिशियल पॉइंट जो है वो फिक्स होता है। और मतलब हमारा जो vector है ना वो इस, इस पॉइंट से ही मतलब काम करेगा, तो ये फिक्स पॉइंट है। और non localised vector का मतलब होता है कि जहाँ पर इनिशियल पॉइंट फिक्स नहीं होता, तो ऐसे vector को हम बोलते हैं फ्री vector. तो आज हमने जो है ये नो डेफिनेशंस पढ़ी हैं इस चैप्टर के अंदर, और साथ में कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स भी हमने इसमें देखी हैं साथ साथ। तो अब जो आ, हमारी जो अगली वीडियो होगी वो इससे आगे की वीडियो होगी जिसमें इस चैप्टर के हम दूसरे टॉपिक्स को कवर करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.